हीएज़ पूर्म बाग टू आज वोग बात करने वाले हैं 7th of February 2023 के कुछ current fair questions के उपर so let's get start with the first question and the first question is Pakistan former President Parveesh Musharraf when did pass the way in Dubai 3rd of verses it's a which is 5th of February 2023 तो मौत इनकी हो चुकिए आप सभी ने इनका नाम कही ने कहीं सुना होगा इन्होंने यहाँ पर Pakistan में 1999 में 1999 में यहाँ पे इन्होंने military coup करके पाकिस्तान को capture कर लिया था और वहाँ पे head of the state बन गया थे लेकिन 2002 का जब यहाँ पे general election आया तो उसमें भी यहाँ पे यह जीत गया तो देखा जाए तो यहाँ पे 1999 से लेकर के 2008 तक का जो इनका कार्यकाल पुरा रहा है लेक पाकिस्तान में उके इसके अलावा बात करें तो 1965 का war 1971 का war और 1990 का war बदेखो जो कार्यकिल वार यहाँ पे हुआ है वह इन यहाँ पे डेली में इनका जनम हुआ था उसके बाद फिर partition हुआ फिर वह पाकिस्तान मूव कर गए उनकी फैमिली और फिर वहाँ वह अपनी आखा दिखा गया इसके अलावा यहाँ पे दुबाई में इनकी मौत हो चुकी है इसके अंदर यहाँ पे इनरजी ट्रांजेशन के उपर यहाँ पे पूरी मीटिंग थी इसके अंदर यहाँ पे इंडस्ट्रिलिस्ट, पॉलिसी मेकर्स, साइंटिस्ट, अकाड़मिक्स, और भी बहुत तरे अलग-अलग फील्ड के लोग यहाँ पे आए अलग-अलग कंट्री से, काफी इंपोर्टन्ट है यह, reason is that कि अभी के टाइम पे हमारे पास जो climate change वाला जो सबसे बड़ा problem है, उसको tackle करने के लिए यही एक सबसे best solution है कि हम लोग यहाँ पे clean energy के उपर focus करें, net zero emission के उपर focus करें, renewable energy के उपर focus करें, pollution को यहाँ पे control करें, और भी यहाँ पे कई सारे major steps हैं, जो हमें यहाँ पे लेने पड़ेंगे, यहाँ तक कि इंडिया ने declare काफी पहले कर दिया है, कि हम लोग यहाँ पे 2070 में, यहाँ पे net zero emission वाला country यहाँ पे बन जाएंगे, और कई सारे ऐसे भी state है, जिन्होंने यह भी बोला है कि हम लोग renewable energy के उपर पूल तरीके से dependence हो जाएंगे after a period of time, उसके उपर भी हम लोग बात करने वाले कौन कौन से state ने बोला है, इसके अलावा बात करने तो NTPC जो है, यह अपने आप में काफी बड़ी company, जो like India के यहाँ पे largest company है, जो power को यहाँ पे generate करती है, और काफी huge amount of work करती है energy क के उपर, साथ ही मेंनों ने कई सारे अपने factories या फिर industries को like पूरा का पूरा renewable energy के उपर convert कर दिया, तो यह अपने आप में काफी एक important entity है हमारी country के लिए, next question is the 36th edition of सूरज कुंड इंटरनाशनल क्राफ्ट मेला कमर्स दे इन विच स्टेट on Feb 3 to Feb 19th, right answer of 3rd is it's A which is Haryana, तो हर्याना में इसको यहाँ पे किया गया, हर्याना में ही सूरज कुंड मेला है, उसको यहाँ पे किया जाता है, तो सूरज कुंड मेला की जो पूरी authority है, वो इन्होंने यहाँ पे देखो, सूरज कुंड मेला authority, उके, प्लस हर्याना tourism, प्लस जो अपना union ministry है, तूरिजम के उपर, इन सब ने यहाँ पे collaborate किया, कौन कौन है, सूरज कुंड authority, उसके अलावा यहाँ पे हर्याना tourism, और union ministry of tourism, जो है, इन सब ने यहाँ पे, इसके one of the largest craft fair है, all over world का, like, सबसे बड़ा, one of the largest craft fair in the world, okay, इसके अलावा यहाँ पे बात करें, तो यहाँ पे इस जो यह particular मेले में, यहाँ पे क्या हुआ, तो भाई, अपनी country में, जितनी भी best चीज़े हैं, उसको यहाँ पे showcase की गई, okay, especially अगर हम बात करें, तो handicraft के मामले में, hand showcase किया, okay, इसके अलावा यहाँ पे अगर हम बात करें, तो इंडिया का अपना खुद का handmade जितनी भी items है, वो सब कुछ इसके यहाँ, इस particular मतलब कह सकते हो, कि fair में यहाँ पे रखा गया, okay, इस बार का main concept था, इस time का कैसा तो कि main theme था, वो north east के उपर था, कि भाई, north east में ज कितना मतलब बहतरीन है, वहाँ के लोग कितने अच्छे हैं, even though कि वहाँ की tradition, वहाँ के culture भी कितना अच्छा है, okay, तो उन सब चीजों को यहाँ पर promote करने के लिए किया गया, okay, इसके अंदर यहाँ पर इंडिया, चाइना, कजाकिस्तान, केरिकस्तान, रशिया, पाकिस्ता सारी कंट्रीज यहाँ पर आये थे, जो SEO के member है, okay, शांगाई कॉर्परेशन, organization के यहाँ पर member है, वो सब यहाँ पर आये थे, okay, काफी अच्छाता कोई इसमें दिक्कत नहीं है, अभी यह पूरा का मुला जो मेला है, अभी यह बहुत लंबा जाएगा, 19 February तक जाएगा, त कोई भी problem इसमें नहीं है, okay, next question is, who launched, sorry, who launched the save wetland campaign in Goa on 4th of Feb, so rather on 4th of 4th is, it's a D which is भुपेंदर यादव, okay, भुपेंदर यादव जो है, यहाँ यहाँ पर union minister नहीं किस्टीज के environment, forest and climate change के, okay, इन्होंने यहाँ पर बोला कि भाई, अब हमें यहाँ पर wetlands के उपर, wetland को यहा campaign चलाना पड़ेगा, जिसमें ना सिर्फ government के people, बलकि हमें यहाँ पर society की भी यहाँ पर help लेनी पड़ेगी, okay, इसके अलावा जो भी हमें यहाँ पर, जो अपना climate change का, जो यहाँ main risk है, उसको अगर हमें कम करना है, अगर उसको हमें यहाँ पर manage करना है, तो भाई, हमें यह यहाँ पर wetlands को भी यहाँ पर save करना होगा, जो भी यहाँ पर threat है, उन सारे threats को यहाँ पर eliminate करना है, इसके अलावा यहाँ पर जो अपनी society है भाई, उनको यहाँ पर काफी दा काम करना पड़ेगा, इसके अलावा हम बात करें, तो wetland अपने आप में काफी important है, हमारे environment के ल यहाँ पर convention है, एक अपना रामसार convention है, सारी चीज़े काफी important, तो wetland अभी कड़ेंपे काफी ज़्यादा जरूरी हो गया है, याद रखिए का question भी काफी important है, नेक्स्ट क्वेशन इस हूँ इनागरेट सार्स आजीवक मेला इन जमू एन कश्मीर, स्राड उन सर फिफ्स इस lieutenant governor है, इसके अलावा बात करें, तो यहाँ पर 11 डे, यहाँ पर बहुत बड़ा मेला, यहाँ पर रहता है, यहाँ पर जो women's हैं, उनको यहाँ पर opportunity दी जाती है, self help groups की मदद से, so that कि वो अपना जो India handmade, या फिर Indian made जितने भी products हैं, वो उनको यहाँ पर showcase कर सके और promote कर सके, women's को यहाँ पर एक platform provide करने के लिए भी इस particular festival को, यह फिर इस particular fair को यहाँ पर organize किया चाता है, यहाँ पर जितने भी अपने startups वगरा हैं, उसको भी यहाँ पर काफी boost मिलता है, all over country से यहाँ पर जो women's है, वो यहाँ पर आती है, participate करने के लिए, और अपने products को यहाँ पर showcase करती ह तो अपने आप में यह काफी अच्छा है, साथी में जमू और कश्मीर की बात करें, तो यहाँ पर लोग बोलते हैं कि यह काफी disturbed area है, तो भाई वाकी में disturbed area है, लेकिन अगर हम इस तरीके के यहाँ पर काम करेंगे, तो all over country हमारा जमू और कश्मीर से यहाँ पर connect कर और वहाँ पर जो अभी का महौल है, वो change होने के 10 times chances बढ़ जाते हैं, तो केरला जो है, वो बोल रहा है कि भाई अब बस हो गया, अब हमें यहाँ पर develop करना है green hydrogen, green hydrogen के लिए जो environment हमें यहाँ पर चाहिए होता है, उसके और जो चाहिए होता है, वो केरला के पास यहाँ पर काफी अच्छे तरीके से मिल जाता है, इसके अलावा, as I told you कि यहाँ पर कई सारे states हैं, जिन्होंने यहाँ गोशना कर दिया है कि हम लोग आने वाले time में यहाँ पर पूरी तरीके से renewable energy के उपर depend हो जाएंगे, उसमें से केरला number one पर आता है, केरला ने बोला है कि यहाँ य सिथा मतलब होता है कि जितना हम लोग यहाँ पर carbon, let's suppose कि अगर produce करेंगे, तो उसको हटाने के लिए हम लोग बदले में कुछ और कर देंगे, जिससे कम carbon release हो, जैसे मान लोग कि हमने कुछ-कुछ carbon release किया, तो उसको neutral करने के लिए हम यहाँ पर 10 पेन लगा दिये, पेन लग कर सके, यह काफी यहाँ पर eco-friendly यहाँ पर development होने वाला है, इसके करण जो carbon emission है वो भी यहाँ पर reduce हो जाएगा, green hydrogen से यहाँ पर renewable energy बनाई जाएगी और उस energy से यहाँ पर power मिलेगा, जितनी भी वहाँ पर industries है, जितनी भी घर है, जितनी भी government offices है, private offices है, सब को यहाँ पर power मिल जाएगा, मतलब बिल्कुल कम हो जाएगा, और उसके कारण जो वहाँ लोग हैं, वो काफी अच्छे तरीके से रह पाएगे, और एक काफी advanced state के category में वो आ जाएगा, 2040 तक, मतलब independent के 100 साल होने से पहले वो कर लेगे, जोगी काफी अच्छी बात है, next question is, which country chief justice is the guest, chief guest of the 73rd foundation day of the supreme court of India, so right on sort of 7th says, it's a B which is Singapore, okay, तो Singapore के जो यहाँ पर chief justice है, जिनका नाम है सुंद्रदेश मैनन, okay, नाम में लिख देता हूँ, S-U-N-A-D-R-E-S-H, मैनन, M-E-N-O-N, okay, सुंद्रेश मैनन, okay, सुंद्रेश मैनन, okay, सुंद्रेश मैनन जो हैं, यहा यहाँ पर यह chief guest थे, 73rd foundation day में, okay, मतब किसका, Supreme Court का 73rd foundation day, okay, Supreme Court अपने आप में काफी important है, इस बार यहाँ पर जो announcement हो रहा था, उसमें बोला था कि भाई, जो judiciary है, इसका एक काफी important role यहाँ पर रहता है, world को यहाँ पर change करने में, okay, world में peace create करने में, और justice के मामले में, okay, relations मिलते होंगे, जो अपने court room के जो यहाँ पर जो किस तरीके से practice की जाती है, आपको उन सब के वीडियो यहाँ पर मिल जाते है, तो वो काफी सही होता, okay, इसके अलगर हम बात करें, यहाँ पर तो देखो, अपना 26th January 1950 में हमारा जो देश था, वहाँ पर यह सुविगरिन, democratic और republic यहाँ पर यह घोशित हो गया था, okay, इसके दो दिन बाद, 28th January 1950 को क्या हुआ, कि भाई हमने यहाँ पर Supreme Court of India को यहाँ पर establish कर दिया, okay, दो दिन के बाद बोला कि भाई सबसे पहले Supreme Court है, उसको यहाँ पर establish करो, तो यहाँ पर यहाँ दो दिन बाद, यानि कि 28th January 1950 को यहाँ पर establish कर दिया, okay, तो date थोड़ा सा याद रखेगा, काफी important, okay, अभी इसकी strength, 33 plus 1, यानि कि 33 हमारे Supreme Court के judge, और एक अपना यहाँ पर Chief Justice of India, okay, थोड़ा थोड़ा चीज़ें important होती है, सबको पता होगा यह चीज़ें, काफी easy, okay, next question is, which Indian Armed Force and wielder revised doctrine of lay out its role in no war, no peace scenarios, right on sir of 8th is, it's C, which is Indian Air Force, okay, Indian Air Force ने यहाँ पर सीधा बोल दिया है, कि भाई हम यहाँ पर defensive भी रहेंगे, मतलब कि no war, और साथ में यहाँ पर हम लोग offensive भी रहेंगे, यानि कि no peace scenario, okay, किस चीज़ में counter operations में, अगर कोई country हमारे उपर यहाँ पर अ offensive भी यहाँ पर काफी बुरी तरीके से हो जाएंगे, इसके अलावा यहाँ पर बोला है कि भाई हम लोग air power तो हमारे पास है ही, साथ में हमारे पास aerospace power भी है, जिसके मदद से हम लोग किसी भी country को यहाँ पर धूल चटा सकते हैं, इसके अलावा इन्होंने बोला है कि भाई इंडियन एर फोर्स ने यहाँ पर सीधा बोल दिया कि भाई कोई दिक्कत देगा तो बड़ी मार मारेंगे, इसके अलावा इन्होंने बोला है कि भाई joint operations में हमारी इंडियन आर्मी भी रहेगी नेवी रहेगी और इंडियन कोस्ट गार्ड भी यहाँ पर शामिल रहेगा, सब को पता है कि भाई जार्खंट पुराण नाम छोटा नागपूर है, छोटा नागपूर कह सकते हूं या फिर छोटा नागपूर प्लेटू कह सकते हूं, यहाँ पे कोईला बहुत huge amount में निकलता है, जिसके कारण क्या होता है कि माइनिंग का टाइम पे कुछ यहाँ पे sample collect किया गया, उसमें यहाँ पे कुछ-कुछ heavy concentration of toxic metals यहाँ पे मिला, जो की सही बात बिल्कुल भी नहीं है, इससे air pollution तो हो ही रहा है, साथ में काफी यहाँ पे high amount of high health risk यहाँ पे हो रहा है, and especially for children, इसके अलावा यहाँ पे जो अपना state का जो pollution control department है, यहाँ गया, state pollution control department पे बोल सकते हैं, इसके अलावा राची में भी यहाँ पे अपना एक pollution control का है, इन सब लोगों ने यहाँ पे बोला है कि भाई, अब हम लोग यहाँ पे चुप-चाप नहीं बैठेंगे, यहाँ पे हवा को clean करने के लिए, environment को clean करने के लिए, हमें यहाँ पे strong actions यहाँ पे लेना पड़ेगा, साथी में यहाँ पे इन्होंने air quality monitoring system को भी यहाँ पे establish कर दिया, इससे पहले यहाँ पे राची में कोई भी मतलब air quality monitoring system यहाँ पे नहीं था, अब इसको यहाँ पे किया गए, बिकॉस थोड़ा बहुत जदिख यहाँ पे दिक्कत हो रहा है, नेक्स्ट क इंडिया ने यहाँ पे बहुत सारे ऐसे Chinese applications को यहाँ पे ban किया है, जो कि यहाँ पे loan provide करते हैं और यहाँ पे betting के source है, जिसमें से यहाँ पे 100 नहीं है, यहाँ और भी बहुत सारे हैं, जैसे कि एक अगर हम बात करें, तो betting में यहाँ यहाँ पे 138 अलग-अलग applications को यहाँ बैन किया गया है और loan में यहां पर 94 अलग-अलग applications को यहां पर बैन किया गया है ओके अंडर section 69 of IT act ओके 69 ओके 96 लिख दिया लिख देते हैं ठीक से section 69 of IT act ओके यहां रखिए गया इस चीज़ को और इसमें mainly यही चीज़ लिखा हुआ है कि भाई जो भी यहां पर applications को बैन किया गया है वो यहां पर national security को interest में देखने के लिए देख करके किया गया ओके साथी में यहां पर जो public access है उन सब को यहां पर block कर दिया गया है कोई भी इंसान application को यहां पर access नहीं कर पाएगा और जो भी illegal way में इसको यहां पर access करता है with the help of VPN proxy and all that thing तो उसके उपर कारवाई की जाएगी में भी उसके उपर देश द्रोह का अरौप भी लगा सकते हैं सुप्रीम कोट नहीं लगाएगा कॉमन लोग लगाएंगे नेक्स्ट कोशन इस हूँ लाँच दे मास्कॉट थीम सॉंग एंड जर्सी फॉर्ड थर्ड एडिशन ऑफ खेलो इंडिया विंटर गेम्स इन जमू एं कश्मीर और फॉर्थ और फेब त्रड़ंसर उफ एलेव तब हुआ था दो तर 20 में यहां पर किया गया था और यहां पर यह खेलो इंडिया विंटर गेम्स तो विंटर गेम्स करने के लिए एक सबसे बहस्त जागा जमू एं कश्मीर या फिर लद्दा ओके तो जमू एं कश्मीर में कर रहे हैं सोला सोला नी दस दस फरबरी से ले जितने भी गेम से उसको इसलिए हम लोग कर रहे हैं विकॉस अलग-अलग टायद के स्पोर्ट्स में जो हमारे यूथ हैं वो यहां पर पार्टिसीपेट कर सकें और आफ्र पार्टिसीपेशन आफ्र बिकमिंग दे बेस्ट हमारी कंट्री को इंटरनाशनल प्लाट्फॉर पर यहां पर यह प्रिप्रेजेंट करें हैं कि नाइन अलग-अलग यहां पर sports है। कुछ-कुछ sports के नाम मुझे पता है जैसे यहां पर अपना snow shoe pacer, ice skating, ice hockey, ski, snowboarding इसाही सब कुछ यहां पर रहता है। चार से पांच दिन का यहां पी गेम रहेगा और इसमें जो भी विनर रहेगा उनको एडवांस में कॉंग्राइचुलेशन पर के तो इस इड़ गाइस थांक यू और थांक यू वाचिन दे सुडियो